Hey everyone, welcome to kavita ka khana khajana। आज मैं आपके साथ सोया बिरियानी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। यकीन मानिए, इसे मैंने बहुत ही इजीली आसानी से बनाकर तैयार किया है और यह खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। आप भी इस बिरयानी को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ज़रूर, और यदि आपको हमारी यह वीडियो या रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने बिरयानी के लिए एक केजी बिरयानी राइस लिया है। इसमें पानी डालकर 20 मिनट तक छोड़ देंगे ताकि चावल लंबे और खिले बने। इधर मैंने एक गोल में थोड़े से गर्म पानी लिए, उसमें 100 ग्राम सोयाबड़ी डाल दिया और इसे इस तरह से थोड़े डिप कर देंगे ताकि सोया बहुत ही अच्छे से पानी को एब्जॉर्ब कर ले। आप देख सकते हैं इसने एब्जॉर्ब कर लिया है, तो इसे हाथ से इस तरीके से निचोड़ कर एक दूसरे गोल में निकाल लेंगे। यहाँ पर मैं एक आलू कट करके डाल रही हूँ, आप चाहे तो और भी सब्जी ऐड कर सकते हैं। 100 ग्राम फ्रेश दही डाला है, दो छोटे से सिनेमन के टुकड़े, चार लौंग, चार काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, हाफ टी स्पून से भी थोड़ा कम हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दो बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक स्वाद अनुसार डालकर इसे मिक्स कर लेते हैं। और इसे हम 10 से 15 मिनट तक ढककर रख देंगे ताकि यह अच्छे से मैरिनेट हो सके। और इधर हमने गैस पर एक बिरयानी पैन चढ़ा लिया है, यह गर्म हो गया है तो मैं इसमें चार बड़ा चम्मच तेल डाल दूंगी और चार पांच सिनेमन के टुकड़े, एक बड़ी इलायची, चार लौंग, चार काली मिर्च और हाफ टी स्पून मैंने इसमें शाही जीरा डाला, दो तेज़ पत्ते, चार पांच बीच से लंबी कटी हुई हरी मिर्च। इसे हम तेल में थोड़ा फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद हम इसमें एक प्याज बारीक कट करके डाल देंगे और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और अब हम यहाँ पर दो बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, इसे भी तेल में अच्छे से भून लें और फिर एक टमाटर बारीक कट करके डाल देंगे और इसे भी तेल में सॉफ्ट होने तक हम पकाएंगे। और यहाँ पर हम हाफ टी स्पून से भी थोड़ा कम हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा मसाला पाउडर और एक बड़ा चम्मच भरकर मैंने इसमें बिरयानी मसाला पाउडर डाला है। हाफ टी स्पून अजीनोमोटो। अजीनोमोटो डालने से बिरयानी में यकीन मानिए बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो आपके घर में यदि हो तो आप ज़रूर डालें, नहीं तो नेक्स्ट बिरयानी बनाते समय आप अजीनोमोटो पहले से ख़रीद कर ले आएँ। तो मसाले अच्छे से भुन गए, तो अब मैं यहाँ पर सभी मैरिनेट किए हुए सोयाबड़ी और आलू को डाल दिया। थोड़े से बारीक कटे हुए धनिया पत्ता और पुदीने के पत्ते डाल देंगे, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। और इसे भी हम मिक्स करके भूनेंगे तब तक जब तक कि तेल दिखाई देने ना लगे। आप देख सकते हैं तेल तो बाहर दिख ही रहा है, साथ ही ये अच्छे से भून गया है। तो अब हम यहाँ पर पानी डालेंगे। पानी में पाँच कप चावल था तो आठ कप पानी डाला है। आप भी नाप से एक या डेढ़ कप अगर हो सके तो दो कप पानी कम डालें, क्योंकि चावल को पहले ही बीस मिनट फूलने के लिए रख दिया था तो यह जल्दी से पक जाता है। तो इसलिए मैंने नाप से दो कप पानी कम डाला है। और यहाँ पर हम बबल्स दिखने लगे हैं तो चावल डाल दिए। और चावल डालने के बाद हल्के हाथों से इसे मिक्स कर ले सब्जियों में। और एक चम्मच यानी टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, एक चम्मच बिरयानी मसाला पाउडर, यह बहुत ज़रूरी है। और इसे डालकर हम मिक्स कर लेते हैं। हल्के हाथों से मिक्स करें ताकि चावल जो है वह टूटे नहीं और इसे ढककर 10 मिनट तक पकाएँगे। 10 मिनट बाद मैं लीड हटाई हूँ और आप देख सकते हैं चावल बिल्कुल खिले बने हैं और लंबे बने हैं। साथ ही इसने पानी को अच्छे से सोख कर लिया है। तो यहाँ पर मैं धनिया पत्ती, पुदीने पत्ती से गार्निश करूँगी। फ्राइड अनियन डाल देंगी। मैंने पहले ही फ्राई करके रख लिया था। और इसके डालने के बाद यहाँ पर मैं डालूँगी चार पाँच केवड़ा वाटर या फिर बिरयानी एसेंस। थोड़े से दूध केसर भीगे हुए इसे भी डाल देती हूँ। और फिर दो या तीन बड़ा चम्मच घी डालेंगे, इससे बिरयानी में टेक्सचर बहुत बढ़िया आएगा। और फिर इसे कवर करके लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट तक दम लगाएँगे ताकि जो भी थोड़े बहुत कसर हो चावल पकने में वह पूरी हो जाए और चावल अच्छे से पक जाए। लगभग 20 मिनट बाद मैं लिड हटाई हूँ, गैस को बंद कर दिया है और आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट चावल बनकर तैयार है, बिल्कुल लंबे और खिले खिले। बिरयानी का कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। तो इस तरीके से आपने देखा कि मैंने बहुत ही इजी प्रोसेस से सोया बिरयानी बनाकर तैयार कर लिया। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बिरयानी बनेगी और आप बाज़ार से ख़रीद कर बिरयानी खाना छोड़ देंगे। यदि आपको हमारी वीडियो, हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।